गोबे के फूल के बारे में कौन नहीं जानता? तरह तरह की वेंचन बनाने में इसका इस्तमाल होता है डॉक्टर भी इसे खाने की सला देते हैं इसे काने से लोग हेल्थी रहते हैं और खुद का उर्जा वर्जिन महसूस करते हैं मगर इन दिनों पिरामेट की तरह दिखनी वाली एक विचित्र गोबी लोगों का ध्यान अपनी और खीच रही है सोशल मीडिया पर चर्चा है कि इस गोबी की कीमत 2200 रुपे प्रती किलो तक है आए विसार से जानते हैं इसके बारे में हमारी फैक्ट नमबर टू में पिरामेट की तरह दिखनी वाली इस विचित्र गोबी को दुन्या भर की लोग रोमेनिसको कॉलिफर और रोमेनिसको ब्रोकली की नाम से चानते हैं यह सेलेक्टिव ब्रीडिन का पहतरी उदारन है इसकी खास बनावट के कारण यह गोबी मार्केट में 2200 रुपे प्रती किलो तक की कीमत में बिक्ती हैं हाले में फ्रेंच नैशनल सेंटर फोर साइंटिफिक रिसरच के वैग्यानिकों ने भी इस गोबी की बनावट पर अध्यान किया है जिसमें पता चला कि इस गोबी की विचीतर दिखने की वज़ा इसका फूल है गोबी में मौजोद दानेदार फूल दरसल बड़े फूल में तबदील होना चाते हैं लेकिन ऐसा नहीं हो पता इसका निचला हिस्सा तरे में तब्दील हो जाता है और उपने हिस्सा कली बन कर रह जाता है ऐसा इतनी बार होता है कि एक कली के उपर दूसरी कली चर जाती है इस तरह से ये पिरामिट जैसे तिकने लगता है वेग्यानिक लेक्जेंटर बुक्ष कहते है कि इस गोबी की पिरामिट जैसे आकरूती का पता लगाना इसलिए जरूरी था क्योंकि इसमें किसी तरह की बीमारी हो तो उसे सुधारा चाह सके ऐसे आकरूती का पता लगाने के लिए गोबी के अलग-अलग फूल का 3D मॉडल तयार किया गया ताकि इसे बहतर तरीकी से समझाया जा सके फ्रांसा पारसी बताते है कि रोमिनस को कॉलिफ्लार फूल की तरह अपनी पहचान बनाना चाहती है लेकिन बनान नहीं पाती सामान्य गोबी और ब्रोकली में तो ये फूल अलग-अलग दिखाई दीते हैं लेकिन रोमिनस को गोबी में फूल ज्यादा निकलते हैं तो वे अलग-अलग दिते हैं इसका स्वाद करीब-करीब मुंफली जैसा होता है जो पकर और भी स्वादिश्ट हो जाती है रोमिनस को कॉलिफलार की मार्केट में खूब डिमान रहती है अमेरिका जैसे कई अन्य देशों में लोग इसे 21,000 रुपे किलो तक खरीद लेते हैं हैल के लिए यह लापकारी पताई चाती है इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन C, विटामिन K, डायेटरी फाइबर्स और केरिटिनाइड्स होते हैं जो व्यक्ति को स्वास्त लाप देते हैं धैनेली वाली बात यह है कि गोबी की यह प्रचाती, पत्ता गोबी, प्रकली और काले के साथ उगाई चाती है